नमस्कार, Haribhoomitv पर आपका स्वागत है। बीजेपी के लिस्ट आने के बाद लगातार असंतुष्टों की तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है। अब खबर आई है पंचकूला के कालका विधानसभा क्षेत्र से। पूर्व विधायक latika sharma टिकट कटने के बाद भावुक हो गई। कार्यकर्ताओं के बीच उनकी आंखों से आंसू छलक आए। उन्होंने कार्यकर्ताओं के बीच एक भावुक संदेश भी दिया। latika sharma फिलहाल भाजपा महिला मोर्चा की राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष हैं। कालका से भाजपा ने पूर्व केंद्रीय मंत्री विनोद sharma की पत्नी व अंबाला की मेयर शक्ति रानी को उम्मीदवार बनाया है। latika sharma यहां से टिकट की प्रबल दावेदार थी। कालका से शक्ति रानी को टिकट दिए जाने से कार्यकर्ताओं में नाराजगी है। उन्होंने खुलकर रोष जाहिर किया। गुरुवार शाम को उनके आवास पर सैकड़ों कार्यकर्ता जुटे। इस दौरान उन्होंने latika sharma के समर्थन में नारेबाजी भी की। इस बीच latika भावुक हो गई। उन्होंने कहा कि वह जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेगी। वह अपने प्रमुख कार्यकर्ताओं और समर्थकों के साथ बैठकर विचार विमर्श करेंगी। latika ने कहा, जो भी फैसला होगा कालका की जनता की हित में होगा। उन्होंने स्पष्ट किया कि कालका को लावारिस नहीं छोड़ेंगे। कार्यकर्ताओं ने एक सुर में latika sharma से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ने की मांग की। कार्यकर्ताओं ने साफ कर दिया है कि वे किसी बाहरी उम्मीदवार को स्वीकार करने के मूड में नहीं है। खास बात यह है कि latika sharma की नाराजगी को दूर करने के लिए भाजपा की ओर से अब तक कोई पहल नहीं की गई है। यह देखते हुए अटकलें तेज हो गई है कि वह पार्टी से अलग होकर निर्दलीय चुनाव लड़ सकती हैं। बता दें कि कालका सीट से शक्ति रानी sharma अपनी पार्टी से 2014 में विधानसभा चुनाव लड़ चुकी हैं, जिसमें उन्हें हार मिली थी।